अगर आपका बच्चा कमज़ोर है और फल और सब्जी खाने में आनाकानी करता है तो उसे खिलाइए जेली वाला हलवा। ये हलवा बनेगा चुकंदर से। ये हलवा आपको दिल्ली के सोहन हलवे की याद दिलाता है। घर में आसानी से बहुत ही कम सामान में बन के रेडी हो जाता है। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको चुकंदर लेना है, कुछ ड्राई फ्रूट्स लेने हैं और सफ़ेद तिल लेना है। तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Swadist Chulha plus life में। तो हम बना रहे हैं आज जेली वाला चुकंदर का हलवा, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी। तो इसके लिए पहले ड्राई फ्रूट्स को हम बिना ऑयल के हल्का फ्राई कर लेंगे। ठीक है, तो हल्का सौंधे टाइप का कर लेंगे। ठीक है, उसके बाद हम तिल को भी हल्का हल्का फ्राई कर लेंगे बिना ऑयल के। ठीक है, अगर आपका बच्चा चुकंदर खाने में आनाकानी करता है तो इसके लिए आप ये उसको खिला करके उसके टिफ़िन में दे सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, पहले चुकंदर को अच्छी तरह छिल लेना है। ठीक है, तो उसको आप छिल के रख लीजिए। और चुकंदर जो है हमारे लाल है एकदम, तो ये मीठा है, तो इसमें जो शुगर भी हम डालेंगे बाद में ना, वो भी इसकी क्वान्टिटी को देख के देखेंगे कैसे इसका टेस्ट है। तो अब इसको हम काट लेंगे और छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे, क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना है। तो ज़्यादा बड़ा होगा तो हार्ड होगा और मिक्सी में प्रॉब्लम करेगा। तो इसको हम छोटे छोटे काट करके फिर डाल देंगे मिक्सी मिक्सर ग्राइंडर में और उसमें हम उसको ग्राइंड कर लेंगे। ठीक है, और उसके लिए हम आधा ग्लास उसमें पानी डालेंगे ताकि अच्छी तरह ग्राइंड हो जाए, क्योंकि इसका हमें जूस निकालना है। तो ये हमारा ग्राइंड हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक छन्नी अगर आपके पास चाय वाली छन्नी उससे कर लीजिए और बड़ी है तो उससे कर लीजिए, दोनों से हो जाएगा। लेकिन चाय वाले से थोड़ा टाइम लगेगा। तो हमने पहले चाय वाले से किया है ताकि आपके पास अगर ये अवेलेबल है तो इससे कीजिए और बड़े वाला है तो आप बड़े से कीजिए और वो ईजिली हो जाएगा। ठीक है, तो उसको अपने जो चम्मच है उससे हिलाते रहिए और आपका उसमें से रस निकलता जाएगा। और मेन जो काम है हमारा उसके जूस का है। चुकंदर से खून तो बढ़ता ही है, साथ ही आँखों, पेट की चर्बी, बीपी आदि को भी कम करता है। आयरन, सोडियम, सेलेनियम और मैग्नीशियम इसमें प्रचुर मात्रा में भरा है। फिर उसके बाद जो इसका रो बच जाता है ना ऊपर, इसको आप हटा सकते हैं। ठीक है, इसका यूज़ नहीं है फिर। तो मेन यूज़ है हमारा इसके जूस का। और उसके बाद क्या करना है, एक जाली वाला या कह सकते हैं कि सूती टाइप का कपड़ा लेना है, उसमें इसको फिर छानना है ताकि जो भी इसकी में लम्स वगैरह और होंगे बचे होंगे वो भी निकल जाएंगे, क्योंकि हमें ज़्यादा लम्स वगैरह चीज़ नहीं चाहिए, हमें प्योर जूस चाहिए। उसके बाद कढ़ाई को बिना गैस में रखे उसमें आप जूस डालिए। ठीक है, ये काम आपको गैस से बाहर करना है। फिर जूस डालने के बाद इसमें आप डालेंगे चीनी। चीनी कितनी डालनी है, चीनी आप आधी गिलास डाल सकते हैं। बाकी मैंने कहा था ना मीठा ज़्यादा है हमारा वाला, तो उसमें चीनी की मात्रा ध्यान से रख डालना। फिर दो चम्मच हमने डाल दिए इसमें कॉर्नफ्लोर। ठीक है, फिर इसको अच्छी तरह मैश करेंगे। ठीक है, उसमें लम्स नहीं होने चाहिए, तो अच्छी तरह इसको मैश करेंगे। ठीक है, और कॉर्नफ्लोर और चाहिए, अगर आप गाढ़ा नहीं हो रहा है तो आप एक चम्मच और डाल सकते हैं, तो ये आप पे डिपेंड है। तो फिर गैस को ऑन करके इसको गैस में रख देंगे और इसको धीरे धीरे पकाते रहेंगे, क्योंकि अब मेन काम गैस करेगी। इसको पकाते रहना है, इसको तब तक पकाना है जब तक ये गाढ़ा हो जाए। अब देखिए, और गाढ़ा बहुत जल्दी हो जाएगा, तीन से चार मिनट में ही ये गाढ़ा होने लगेगा। तो ऐसा मत कीजिएगा कि इसको आप रख के कहीं चले जाएँ, इसको हिलाते रहिएगा क्योंकि एकदम गाढ़ा होता है, ठीक है। पता चला आपका पूरा तला लग जाए और जल जाए और आपका पूरी रेसिपी ख़राब हो जाए। उसके बाद अपने ड्राई फ्रूट्स को अच्छी तरह क्रश कर लीजिएगा, ठीक है। तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे अपने ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स में हमने बादाम लिए हैं, काजू लिए हैं और पिस्ता लिए हैं, ठीक है। तो पहले हमने पिस्ता डाला, फिर काजू और बादाम डाला, ठीक है। फिर इसको हम अच्छी तरह मिला लेंगे, ठीक है। तो ये ट्रांसपेरेंट टाइप का बनेगा, जब ये जम के आपके रेडी हो जाएगा खाने के लिए तो आपको ट्रांसपेरेंट टाइप का दिखाई देगा। अब इसमें डालेंगे हम तिल। तो तिल से क्या है, एक तो टेस्ट बढ़ेगा, दूसरा देखने में भी अच्छा लगेगा। तो इसको अच्छी तरह मिला लेंगे और थोड़ा पका लेंगे। अब क्या करेंगे, इसमें हम डालेंगे दो से तीन चम्मच देसी घी, ठीक है। तो घी इसलिए डाल रहे हैं ताकि ये बर्तन छोड़ दे, लेकिन अगर यही रेसिपी अगर आप नॉन स्टिक में बनाएंगे तो बर्तन एकदम छोड़ देगा, इसमें उतना नहीं छोड़ेगा, लेकिन यह है कि एक जगह इकट्ठा सा हो जाएगा, ठीक है, ताकि गाढ़ा हो जाए और फिर हम इसको प्लेट में डालें। तो अच्छी तरह कर लीजिए। घी आप फिर डालते रहिए, अगर आपको कम लगे तो घी आप डाल सकते हैं, क्योंकि वो हेल्दी तो रहेगा ही और बच्चों के लिए भी अच्छा है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, प्लेट में हम हल्का सा ऑयल का लेप कर देंगे ताकि इसमें हमारा जो पेस्ट बनेगा डालेंगे हम वो चिपके ना। उसके बाद इसमें हम अपने ड्राई फ्रूट्स, ठीक है, और हमारे जो तिल हैं उसको आप डाल सकते हैं। तो उसको अच्छी तरह डाल दीजिए क्योंकि वो नीचे की सतह में भी लग जाएगा और दोनों तरफ से अच्छा दिखाई देगा, ठीक है। ये देखिए हमने पिस्ता भी डाल दिया है। अब इसमें हम अपना जो हमने पेस्ट बनाया था ना, जो हमने पकाया है, उसको हम इसमें डाल देंगे, ठीक है। ये देखिए रेडी हो चुका है। तो इसको ये काम हाथों हाथ ही करना है, क्योंकि अगर आप थोड़ा रुक गए तो ये जम जाता है फिर, ठीक है। ये देखिए एकदम गाढ़ा हो गया है, ये देखिए, और खाने में भी बहुत टेस्टी है। ये देखिए एकदम डार्क। अब इसमें हम इसको फैला देंगे, ठीक है, आराम से धीरे धीरे डालेंगे। देखिए कितना डार्क है कि एक साथ आ भी नहीं रहा है, ठीक है। तो इसको हम अच्छी तरह डाल देंगे। और ये बच्चे जो है अगर इसको टिफ़िन में देते हैं तो बच्चे इसको ख़त्म करके लाएंगे और आपसे फिर डिमांड करेंगे कि मम्मा कल फिर बनाइएगा, ठीक है। तो ये ऐसी चीज़ अगर बनाते हैं तो बच्चे का खाने में इंटरेस्ट जागता है और उसके लिए हेल्दी भी होता है। यानी जो चीज़ बच्चा नहीं खाता है वो चीज़ अगर उसको खिलाना चाहते हैं तो आपको आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। तो अच्छी अच्छी रेसिपी देखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि ऐसी नई नई रेसिपी लेके हम अब आएंगे आपके लिए। और लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। फिर क्या करेंगे, इसको चारों तरफ अच्छी तरह फैला लेंगे, ठीक है। तो उसको फैला लिया है। फिर इसके ऊपर हमने सफ़ेद तिल और जो हमने ड्राई फ्रूट बचे थे उसको हम अच्छी तरह डाल देंगे, ठीक है। इससे क्या है, इसका लुक वाइज भी अच्छा लगेगा, टेस्ट तो इसका अच्छा है ही। फिर इसको हम दो, एक से दो घंटे के लिए रख देंगे ठंडा होने के लिए। फिर एक प्लेट की हेल्प से उसको उल्टा करेंगे और हल्का मारेंगे तो पूरा जो है दूसरी थाली में आ जाएगा। अब इसको आप अपना जो आपको शेप पसंद है या जो आपके बच्चों को शेप पसंद है उसके लिए आपको कट कर सकते हैं। या तो कटर ले लीजिए या जो भी आपके घर में या किचन में नाइफ़ है उससे आप इसको कट कर सकते हैं। तो अगर आप इसको एक बार घर में बनाएंगे और खाएंगे तो आपको दिल्ली का सोहन हलवा याद आएगा ना। वो भी कुछ इसी टाइप का है, बस कलर उसका हल्का ब्राउन होता है, ये हल्का डार्क ब्राउन है, ठीक है, या कह लीजिए कि मैरून टाइप का है, ठीक है। तो उसको हम कट कर लेंगे। तो ये आप पे डिपेंड है आप कौन सा शेप पसंद करते हैं या बच्चों को कौन सा शेप पसंद है। तो इससे पहले भी हमने एक रेसिपी डाली थी चुकंदर की, चुकंदर की कटलेट्स, जो बच्चे को बहुत पसंद आए और आपने भी बहुत सारे कमेंट करे, लाइक करा और अच्छा लगा हमें। तो इसको उससे मोटिवेट होकर हमने एक नई रेसिपी और बनाई है। अब उसके बाद इसको हम प्लेटिंग करेंगे इसकी, और देखिए कितने ट्रांसपेरेंट लग रहे हैं और साइड से देखिए कट कितना एकदम शार्प कट है, और जो इसमें तिल डाले हैं वो देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं और खाने में भी टेस्टी हैं। तो यकीन मानिएगा कि अगर आपने एक बाइट खाई इसकी तो आपको इतना टेस्ट लगेगा कि वीक में आप एक बार ज़रूर बनाएंगे। तो सीजनल है तो सीज़न में चुकंदर खाना चाहिए। तो चुकंदर आप कैसे भी खा सकते हैं, ऐसे सैलेड खा सकते हैं ना, या फिर ऐसी टेस्टी रेसिपी बनाएं ताकि बच्चे रोज़ मांगें। बच्चे आइडिया भी नहीं लगा सकते कि ये रेसिपी आपने चुकंदर से बनाई है। तो आज की रेसिपी में हमने चुकंदर की जेली वाला हलवा बनाया, ये जेली वाली मिठाई कह सकते हैं, और इसको आप अपने त्योहारों में भी बना सकते हैं क्योंकि हेल्दी है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, नए हैं चैनल में सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं नई रेसिपी में।